हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha, Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे हरे चने की एकदम नए तरीके की बहुत ही टेस्टी सब्जी। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। हरे चने की चटकारेदार सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक मिक्सचर जार लिया हुआ है। हम इसमें काफ़ी सारा हरा धनिया डालेंगे, चार से पाँच हरी मिर्ची डाल देंगे, आधा इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे हमने ऐसे छोटे टुकड़े में काट के डाला हुआ है, चार लहसुन की कलियाँ डाल देंगे और हम इसमें आधा से कम नींबू का रस डालेंगे। दो बड़े चम्मच के जितनी ये बेसन सेव है वो डाल देंगे, नमक डाल देंगे और दो से तीन बड़े चम्मच पानी डाल करके हम इसे अच्छे से पीस लेंगे, यानी कि हमें इसकी एकदम बढ़िया सी चटनी तैयार करनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो चटनी है अच्छे से पीस के तैयार है। ये देखिए इस तरीके का इसका टेक्सचर है, ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। अब गैस में हमने एक कढ़ाई रखी हुई है, इसमें हम तेल डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर लगभग तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल डाला है। तेल गर्म हो जाएगा, जीरा और हींग डाल देंगे। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डालेंगे। तो यहाँ पर दो से तीन कलियाँ लहसुन था जिसे हमने फाइनली चॉप करके डाला हुआ है। बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। एक बड़े साइज़ के प्याज को हमने ऐसे चॉप करके डाला हुआ है। अब हमें प्याज को अच्छा सा सुनहरा कलर होने तक भूनना है। तो ऐसे बीच में चलाते हुए मीडियम आंच में इसे अच्छे से भून लीजिए। ये देखिए प्याज हल्की गुलाबी हो गई है तो हम इसमें ये चने डाल देंगे। ये हरे चने हैं, हरे चनों को हमने कुकर में डाल करके एक सीटी तक बॉईल कर लिया था। मिक्स करेंगे और थोड़ा सा फ्राई करेंगे। टमाटर डाल देंगे। एक टमाटर डालना है, ज़्यादा टमाटर नहीं डालना है। अब हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। बहुत ही सिंपल से मसालों से ये सब्जी बनेगी। लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से भी एडजस्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमने जो चटनी तैयार की हुई है उसमें भी हमने मिर्ची डाली हुई है। थोड़ा सा नमक हम इसमें और डाल देंगे। अब हमें इसे अच्छे से भूनना है तो हम क्या करेंगे कि इसे ढक करके तीन से चार मिनट तक धीमी आंच में पका लेंगे, ताकि जो भी मसाले हमने इसमें डाले हैं उनका जो फ्लेवर है चनों में अच्छे से आ जाए। आप चाहें तो इस सब्जी को कुकर में बना सकते हैं, तो आपको चने अलग से बॉयल करने की ज़रूरत नहीं होगी। और इस तरह से पकाने के बाद ये जो हमने चटनी तैयार की हुई है वो हम इसमें डाल देंगे। इस चटनी से इन चने की सब्जी का जो टेस्ट आएगा ना वो इतना गजब का आएगा कि आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे। चटनी डाल करके इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब जार में जो थोड़ी सी चटनी लगी है उसमें हम पानी डाल करके ऐसे डाल देंगे। तो बस ज़्यादा पानी नहीं डालना है, और चाहें तो आप ग्रेवी अपने हिसाब से पतली या गाढ़ी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने थोड़ा सा ही पानी डाला है, अच्छे से मिला देंगे।
तो देखिए इस तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें लिड लगा देंगे और तीन से चार मिनट तक इसे कुक करेंगे। तो मीडियम फ्लेम में इसे तीन से चार मिनट तक पका लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो सब्ज़ी है वो ऑलमोस्ट बन कर के बिल्कुल तैयार हो गई है और ये बहुत ही टेस्टी लगती है क्योंकि हमने इसमें जो चटनी डाली है ना, उससे इसका जो टेस्ट होगा वो बिल्कुल ही डिफरेंट होगा। अगर आपने कभी इस तरीके की हरे चने की सब्ज़ी नहीं खाई है तो ज़रूर बनाइएगा। आपको अगर हरे चने का निमोना बनाते हैं उसके सामने ये सब्ज़ी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। ऊपर से हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के गार्निश करेंगे। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए।